आप अपने लिए बेस्ट क्रिस्टल का चुनाव कैसे करें? अपनी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग करें, अपनी kundali निकाल के उसके एनालिसिस करें या अपनी प्रॉब्लम के हिसाब से करें। देखिए, क्रिस्टल्स का कोई भी साइड इफेक्ट तो नहीं होता है। आपकी लाइफ में अगर लव से रिलेटेड दिक्कतें आ रही हैं, आपका रिलेशन अच्छा नहीं चल रहा है, फाइनेंस की आपको प्रॉब्लम आ रही है, करियर में आप ग्रोथ चाहते हैं, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तब भी आप इन क्रिस्टल्स का यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक महत्वपूर्ण सवाल आ जाता है कि हम क्रिस्टल्स को चूज कैसे करें। देखिए, आप अपनी जनरल प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग भी क्रिस्टल चूज कर सकते हैं, आप अपनी बर्थ डेट के अकॉर्डिंग भी क्रिस्टल चूज कर सकते हैं, मूलांक के अकॉर्डिंग या आप अपने भाग्यांक के अकॉर्डिंग क्रिस्टल चूज कर सकते हैं। किन लोगों को मूलांक के अकॉर्डिंग क्रिस्टल चूज करना चाहिए, किन को भाग्यांक के अकॉर्डिंग क्रिस्टल चूज करना चाहिए। यदि आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं और आपको मूलांक और भाग्यांक भी निकालना नहीं आता अपनी डेट ऑफ बर्थ से, तो जुड़े रहिए। ये सारी इंफॉर्मेशन और आपके लिए सर्वोत्तम बेस्ट क्रिस्टल जो आपको लव में, आपके रिलेशनशिप में, आपके करियर में और आपकी हेल्थ इश्यूज में सपोर्ट करे, पूरी डिटेल इस वीडियो के थ्रू आपको देने जा रही हूँ, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। यदि आपका जन्म किसी भी महीने की 1, 10, 19 या 28 को हुआ है तो आपका मूलांक निकल जाता है नंबर 1। तो यदि आपका जन्म इन तारीखों में हुआ है तो आपको गवर्न करता है प्लैनेट सूर्य। सूर्य है हमारे ग्रहों का राजा, तो आप हैं बहुत ही ज़्यादा इंडिपेंडेंट, करेजियस, हमेशा आगे बढ़ना चाहते हैं, नंबर 1 रहना चाहते हैं। बहुत छोटी उम्र से आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझ लेते हैं। और आपके लिए एक ऐसा ब्रेसलेट, एक ऐसा क्रिस्टल जो बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होगा, आपकी इन पॉजिटिव क्वालिटीज़ को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा, वो क्रिस्टल्स आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ। आपकी स्क्रीन पे है हमारा जो बेस्ट क्रिस्टल है, citrine, amber, golden topaz, lolite and carnelian. ये क्रिस्टल्स का यूज करके आप अपने रिलेशनशिप को बहुत अच्छा बना सकते हैं। आप आंखों से रिलेटेड, हेडेक से रिलेटेड, हार्ट से रिलेटेड ट्रबल से बच सकते हैं। अब ये हमने यहाँ पे क्रिस्टल चूज किया अपने मूलांक के अकॉर्डिंग। यदि आपका एज 35 से ज्यादा है, 35 या 35 से ज्यादा हो जाता है, तब आप क्रिस्टल, देखिए तब आपने क्रिस्टल को चूज करना है अपने भाग्यांक के अकॉर्डिंग। यानी कि अगर आपकी एज 35 या 35 से ज्यादा है तो आपके जीवन में आपके भाग्यांक का असर बहुत ज्यादा होता है। भाग्यांक कैसे निकालते हैं? आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसका टोटल कीजिए और उसे सिंगल डिजिट में लेके आइए। यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल शेयर किया हुआ है।
तो यहाँ पे देखिएगा कि इस व्यक्ति का हमने डेट ऑफ बर्थ का टोटल किया हुआ है। टोटल करने के बाद इसका टोटल आया हुआ है हमारा नंबर फाइव पे। तो इस व्यक्ति की एज भी आप जैसे देख रहे हैं कि थर्टी फाइव के अप्रॉक्स में है। तो इस व्यक्ति को अपने भाग्यांक के अकॉर्डिंग क्रिस्टल चूज करना चाहिए, तो वो है नंबर फाइव। तो आप अपने मूलांक के अकॉर्डिंग तब क्रिस्टल चूज कीजिए जब आपकी एज थर्टी फाइव से नीचे है। यदि आपकी एज थर्टी फाइव है, आप रन कर रहे हैं थर्टी फाइव एज में या थर्टी फाइव से ऊपर की एज में है और आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, तब आपको क्रिस्टल चूज करना है अपने भाग्यांक के अकॉर्डिंग। और हम अपनी प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग भी क्रिस्टल चूज कर सकते हैं। उसके लिए आप मुझसे Consultation ले सकते हैं कि अगर आपको थायराइड का इशू है, कोई रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है, आपको जॉब में प्रोग्रेस नहीं मिल रही है, कुछ भी ऐसी आपकी लाइफ के जो इश्यूज हैं उसके अकॉर्डिंग भी हमारे बहुत सारे क्रिस्टल्स होते हैं।